देखो दोस्त, BoBoiBoy cyclone ही भाई अपने अब में काफी बड़ा सिग्मा है, क्योंकि देखो BoBoiBoy frost fire glacier supra sorry के बाद भी, गंतर के बाद भी BoBoiBoy cyclone ने एक भी फ्यूजन नहीं किया था, इसलिए वही काफी एलिमेंट्स उसे ट्रोल करते थे कि भाई तू लूजर है, तू भाई एक भी फ्यूजन कर नहीं पाया है। पर उसने भाई जो किया था वो भाई और किसी ने कर नहीं पाया था। उसने पहली बार सबसे पहले अपने लेवल थ्री पावर को मीन्स टेम्पेस्ट को यूज किया था, जो भाई अदर्स पावर्स के काबिलियत के बाहर था। ये करके उसने प्रूफ कर दिया था वो भाई किसी से कम है नहीं। उसके बाद ही भाई उसने BoBoiBoy Galaxy Season 2 के एपिसोड 20 के एंडिंग में सबसे खतरनाक पावर सोलर के साथ फ्यूजन किया था और बना था BoBoiBoy sopan. तो अब सोचो बोबाई अगर साइक्लोन के साथ और भी फ्यूजन करेगा तो क्या होगा, क्या क्या हो सकता है, क्या क्या ना हो सकता है। तो आज हम लोग बात करेंगे BoBoiBoy cyclone के कुछ अपकमिंग फ्यूजन्स के बारे में। तो भाई लोग शुरू करते हैं। तो number one, BoBoiBoy cyclone and BoBoiBoy thunderstorm. ये है सब लोग का ड्रीम फ्यूजन। एवरी फैंस भाई वेट कर रहे हैं इस सीन को देखने के लिए, क्योंकि देखो भाई BoBoiBoy cyclone और बोबाई थंडरस्टॉर्म काफी पहले से पार्टनर एलिमेंट है। पहले पहले बोबाई इन दोनों पावर्स को ही यूज करते थे किसी भी फाइट को शुरुआत करने के समय। सो ये दो पावर्स है बोबाई के सबसे आइकॉनिक पावर्स में से एक, इसलिए वही काफी हाई चांस है BoBoiBoy Galaxy Season 3 के ही एपिसोड फाइव के अंदर ही बोबाई किसी विलेन को हराने के दौरान अपने थंडरस्टॉर्म और साइक्लोन का फ्यूजन करे। तो वालों क्या होगा तब, इसके एबिलिटीज होंगे ये वही बिजली का तूफान ले पाएगा जिससे ओपोनेंट हवा भी खा लेगा और थंडरस्टॉर्म का थंडर भी खा लेगा, काफी आराम मिल जाएगा ओपोनेंट को। तो इसका नाम हो सकता है स्टॉर्म। काफी फैंसों के मुताबिक हमारा लेजेंड निजम भैया इस नाम को बदल के कुछ ना कुछ तो अजीबो गरीब नाम बढ़ाएंगे। इसके वेपन्स होंगे थंडर हवर बोर्ड और थंडर के और भी वेपन्स जैसे तूफानी स्वॉर्ड, तूफानी तलवार, तूफानी भाला, एटीसी एटीसी। उसके बाद BoBoiBoy cyclone और बोबाई अर्थ का फ्यूजन, जिसका नाम हो सकता है बोबाई थंडर क्विक। इसके मोस्ट ऑफ द अटैक्स होंगे रेत के, जो सब भाई रेत के तूफानों के जैसे होंगे, जैसे रेगिस्तान पे रेत का तूफान आता है वैसे वही बोबाई इस फ्यूजन से रेत का तूफान ले पाएगा। इसका एबिलिटी होगा ये वाला और वेपन्स होगा ये वही विंड के और क्विक के एबिलिटी से पत्थरों का हवर बोर्ड बना पाएगा जिससे रेतों का तूफान निकलेगा। उसके बाद BoBoiBoy cyclone और बोबाई थ्रॉन, जिसका नाम हो सकता है थ्रॉनी विंड। पर निजम भैया बदलेंगे, एबिलिटी होगा ये वही काफी बड़े बड़े रूट्स बना पाएगा, वो भी तूफानी वाले, जो सब भाई जो भाई एक ही समय रूट्स और तूफानों को प्रोड्यूस कर पाएगा। पर वही इसका खास कुछ एबिलिटीज या फिर अटैक्स होंगे नहीं। और वेपन्स का है तो होगा एक जंगली हवर बोर्ड जिससे हवा और सूखे हुए पत्ते निकलेंगे शायद। इस फ्यूजन को बोबाई शायद BoBoiBoy Galaxy Season 3 के एकदम आखिर में कर सकता है, क्योंकि देखो बोबाई को तो भाई सिर्फ फ्यूजन से नहीं अपने लेवल थ्री के पावर्स को भी तो यूज करना पड़ेगा ना। उसके बाद वही बात करते हैं BoBoiBoy cyclone and BoBoiBoy blaze the third most powerful power के बारे में बात करते हैं, मींस उसके फ्यूजन के बारे में। इसका भी नाम हो सकता है फायर नेडो। इसका वही एबिलिटी होगा ये वही काफी बड़े बड़े फायर का तूफान ले पाएगा, जो भाई अपने आप में ही काफी खतरनाक होगा।
नॉर्मली भाई बोबाई फायर का एबिलिटीज काफी खतरनाक है, उसके ऊपर जब विंड का एबिलिटी आ जाएगा तब और भी खतरनाक हो जाएगा भाई। भाई एक बार सोचो भाई पूरे के पूरे एक फायर का स्टॉर्म ही ले आएगा भाई, जिससे भाई एक सिटी ही डिस्ट्रॉय हो सकता है भाई, काफी अलग ही लेवल का होगा भाई ये वाला फ्यूजन। उसके बाद भाई इसके एबिलिटीज तो भाई बोल दिए, अब भाई बात करते हैं वेपन्स के बारे में। इसका वेपन्स होगा ये भाई काफी बड़े बड़े हवर बोर्ड बना पाएगा, इसका भाई आग प्रोड्यूस करने का क्षमता होगा। उसके बाद भाई BoBoiBoy cyclone और बोबाई आइस का फ्यूजन, जिसका नाम हो सकता है स्नो स्टॉर्म, जिसका भाई नाम ये होगा नहीं बिकॉज निजम भैया खड़ा है सब नहीं सब कुछ बिगाड़ने के लिए। इसके एबिलिटीज होंगे ये भाई काफी बड़े बड़े तूफान ले पाएगा, वो भाई स्नो के साथ, वो भाई बर्फ का तूफान ले आ पाएगा, जिससे भाई पूरा सिटी भाई फ्रीज हो जाएगा भाई जो भी कहो। और भाई जो ये शायद हवर बोर्ड ना बना के काफी बड़ा हवर बोर्ड पंखा बना पाएगा, जिससे भाई वो अपने पीठ से ही उड़ पाएगा काफी आसानी से। इसके पीठ से भाई निकलेगा तूफानी हवा जो भाई स्नो से भरा होगा। तो सोचो भाई कितना खतरनाक होगा। तो बोबाई फायर नेड और बोबाई स्नो स्टॉर्म ये भाई दो फ्यूजन से BoBoiBoy Movie 3 में करेगा शायद बोबाई, क्योंकि देखो भाई बोबाई को लेवल थ्री पावर्स को भी यूज करना पड़ता है, सिर्फ ये सब भी करना नहीं होता।